हेलो फ्रेंड्स, मैं आशिमा स्वागत करती हूँ आप सबका अपने चैनल KITCHEN PARTNERS TM में एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने जा रहे हैं Egg Sandwich. बहुत ही आसान तरीके से, हेल्दी भी है और बहुत टेस्टी भी लगेगा। आप इजीली बनाकर खा सकते हैं। प्लीज़ वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, आप चाहें तो नॉनस्टिक तवा ले सकते हैं। उस पर मैंने बटर लगा दिया है। थोड़ा सा जैसे ही बटर गर्म हो जाएगा तो हम डायरेक्टली एग को तवे के ऊपर ही तोड़ देंगे। यहाँ पर देखिए एग को मैंने तवे के ऊपर तोड़ दिया है। जैसे ही एक साइड पक जाएगा तो हम उसका साइड भी चेंज कर देंगे। यहाँ पर धीरे-धीरे जो हमारा एग है वो पक रहा है, ऑमलेट बन रहा है। इसके ऊपर मैंने पीसी हुई काली मिर्च डाल दिया, थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है और इसका साइड हम चेंज कर देते हैं। देखिए आराम से इसका साइड चेंज कर देते हैं। साइड चेंज कर दिया है। यहाँ पर जो एग का येलो पार्ट है उसको हम अच्छे से नहीं पकाएँगे, थोड़ा सा कच्चा रखेंगे। और यहाँ पर एग हमारा ऑमलेट बन चुका है, इसको अलग कर लेते हैं थोड़ा सा ही। उसी पैन पर हमने एक चम्मच और ऑयल डाल दिया है। इसके ऊपर हमने प्याज और टमाटर को अच्छे से पका लेते हैं थोड़े से, ताकि उसका कच्चापन निकल जाए। यहाँ पर हमने हल्के फ्लेम पर ही पकाना है प्याज और टमाटर को। इसी के ऊपर हम थोड़ा सा नमक भी लगा देते हैं। यहाँ पर पक चुका है, हम साइड पे कर लेते हैं प्याज टमाटर को। थोड़ा सा कच्चापन ही निकालना था हमें। इसी पैन के ऊपर थोड़ा सा और ऑयल डालते हैं या फिर बटर डालते हैं। वहीं पे हम ब्राउन ब्रेड रख देते हैं। आप चाहें तो नॉर्मल मैदा ब्रेड भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर ब्राउन ब्रेड यूज़ किया है क्योंकि जो ब्राउन ब्रेड होती है वो थोड़ी हेल्दी होती है। उसको हल्का पका लेंगे। जो ध्यान रखिएगा, जो फ्लेम है बिल्कुल स्लो होना चाहिए। इसी पैन के ऊपर हम थोड़ी सी मेयोनीज़ लगा देंगे। आप चाहें तो चीज़ भी लगा सकते हैं, मोज़रेला चीज़, या फिर चीज़ स्लाइस भी रख सकते हैं इसके ऊपर। यहाँ पर मैं मेयोनीज़ लगा रही हूँ, जिसको हम white sauce भी बोलते हैं। एक साइड पे हम टमाटो केचप लगा देंगे, tomato sauce, या आप, आप चाहें तो चिली सॉस भी लगा सकते हैं। इसी के ऊपर हम प्याज टमाटर रख देते हैं। साथ ही में हमने जो ऑमलेट बनाया था वो भी रख दिया है। चिली फ्लेक्स भी डाल देते हैं और टमाटर रख देते हैं। आप चाहें तो डबल लेयर भी बना सकते हैं इसी की। और आराम से मैंने यहाँ पर ऑयल थोड़ा सा कम लगाया है। दोनों ही साइड हम अच्छे से पका देते हैं।
यहाँ पर अच्छे से पक चुके हैं दोनों साइड, हम बीच से कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा Egg Sandwich बनकर रेडी हो चुका है। ये हेल्दी सैंडविच भी है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए और जल्दी से मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.